हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मध्यप्रदेश के जनवरी माह के करंट अफेयर के बारे में, जो 2020 का जनवरी माह है उसके बारे में। दोस्तों, अगर आप हमें कहीं भी फॉलो करना चाहते हैं तो सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है, तो जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हों उसमें ये वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ लगाई गई है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है अहमदाबाद में। अहमदाबाद में 50 फीट ऊंची सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूसरी प्रतिमा लगाई गई है। यह सत्तर हजार किलोग्राम वजनी है और इसके डिजाइनर है राम सुतार, जिन्हें पद्म भूषण से भी नवाजा जा चुका है। दोस्तों, आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, सरदार वल्लभ भाई पटेल की सबसे ऊंची प्रतिमा, जिसे हम स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के नाम से जानते हैं, यह गुजरात में ही लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान योजना की तीसरी किस्त की शुरुआत किस राज्य से की गई है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है कर्नाटक से। कर्नाटक से प्रधानमंत्री किसान योजना की तीसरी किस्त की शुरुआत की गई है और किस्त की राशि है बारह हजार करोड़ रुपए। अब दोस्तों, बात आई है कर्नाटक की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कर्नाटक के बारे में बता दें। कर्नाटक की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी और यहाँ के जो गवर्नर है वह है वजुभाई वाला और चीफ मिनिस्टर हैं V S Yediyurappa. Next question है, गणतंत्र दिवस 2020 पर भारत के अतिथि कौन थे? तो इसका सही ऑप्शन है जेयर बोल्सनारो, जो ब्राजील के हैं। यह 2020 में भारत के गणतंत्र दिवस पर अतिथि थे। दोस्तों, आपको बता दें 2019 में साउथ अफ्रीका के सिरिल रामफोसा भी भारत के गणतंत्र दिवस पर आए अतिथि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीदरलैंड का अब किस नाम से नहीं बुलाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है हॉलैंड। नीदरलैंड को अब हॉलैंड के नाम से नहीं बुलाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के सोतराई और खोबर आर्ट को जीआई टैग दिया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है झारखंड। झारखंड की सोखराई और खोबर को जीआई टैग हाल ही में प्रदान किया गया है। अब दोस्तों, बात आई है झारखंड की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट झारखंड के बारे में बता दें। झारखंड का फॉर्मेशन यानी स्थापना 15 नवंबर 2000 में की गई थी। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह हैं द्रौपदी मुर्मू और चीफ मिनिस्टर हैं हेमंत सोरेन। तो इतना आपको झारखंड के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इसका सही ऑप्शन है इरफान पठान। इरफान पठान ने हाल ही में सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी नेशनल आइस चैंपियनशिप कहाँ शुरू हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है लेह लद्दाख में। लद्दाख में पांचवी नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप की शुरुआत हुई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है? तो 4 जनवरी को प्रतिवर्ष विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के प्रभारी अधिकारी कौन बने हैं? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है जी एम जी एस मेनन भारतीय वायुसेना के प्रभारी अधिकारी बने हैं। इसरो द्वारा एस्ट्रोनॉट की ट्रेनिंग के लिए कहाँ सेंटर बना रही है? तो इसका सही ऑप्शन है आंध्र प्रदेश के चित्रदुर्ग में। आंध्र प्रदेश के चित्रदुर्ग में इसरो अपना एक एस्ट्रोनॉट सेंटर बना रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A K two zero three assault rifle किस देश से खरीदी जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है रूस से। रूस से हम A K two zero three assault rifle खरीद रहे हैं। अब दोस्तों बात आई है रूस की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रूस के बारे में बता दें। रूस की राजधानी है मॉस्को और रूस के जो प्रेसिडेंट हैं वह हैं व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिकेड द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दे। दे को decade of the world year के नाम से चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ट्रैवल और टूरिज्म रिपोर्ट जारी की गई है, उसमें भारत की रैंक क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है चौंतीसवीं। भारत की चौंतीसवीं रैंक है। वहीं बात करें विश्व में पहली रैंक पर कौन है, तो स्पेन विश्व में पहले स्थान पर है। दोस्तों अब बात करते हैं डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो इसका फॉर्मेशन 1971 में किया गया था। इसके जो फाउंडर थे वह थे क्लाउस श्वाब और इसका हेडक्वार्टर है कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में। इसके हाल ही में जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं वह भी क्लाउस श्वाब हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिरीक्षक किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अभिनव कुमार। अभिनव कुमार को बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिरीक्षक पद के लिए चुना गया है। नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में किसे सेबी का कार्यकारी अधिकारी चुना गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बबीता रायडू। बबीता रायडू को सेबी का कार्यकारी अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों अब बात आई है सेबी की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सेबी के बारे में बता दें। सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India. इसका फॉर्मेशन 12 अप्रैल 1988 में किया गया था, यानी 12 अप्रैल 1988। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और चेयरमैन है अजय त्यागी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा 2020 वर्ष को किस वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है the nurse and the midwife. इसके रूप में डब्ल्यू एच ओ द्वारा 2020 का वर्ष का विषय चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, seventy seventh gold globe award 2019 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 1971। ये विश्व युद्ध पर आधारित है, जो पहला विश्व युद्ध हुआ था उस पर आधारित है और इस फिल्म को 77 गोल्ड ग्लोब अवार्ड 2019 में चुना गया है। दोस्तों वहीं अगर बात करें इसमें जो बेस्ट एक्टर चुने गए हैं तो उनका नाम है जोकिन फिनिक्स और एक्ट्रेस हैं एम्पाविना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ कराया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है उड़ीसा। उड़ीसा में खेलो यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कराया जाएगा। अब दोस्तों बात आई है उड़ीसा की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको उड़ीसा के बारे में बता दें। उड़ीसा का जो फॉर्मेशन हुआ था वह दोस्तों 1 अप्रैल 1936 को हुआ था। उड़ीसा के जो वर्तमान गवर्नर हैं वह हैं गणेशी लाल। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक। तो इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है बेंगलुरु में। बेंगलुरु में भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भी यहीं पर किया गया था और महिला विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भी बेंगलुरु में ही किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीएमआर के अनुसार किस शहर की महिलाएं सबसे ज्यादा शक्कर खाती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है मुंबई। मुंबई की महिलाएं सबसे ज्यादा शक्कर खाती हैं। दोस्तों अब बात आई है आईसीएमआर की, तो आपको आईसीएमआर के बारे में बता दें, इसका फुल फॉर्म होता है Indian Council of Medical Research. इसका फॉर्मेशन 1911 में हुआ था और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वह हैं बलराम भार्गव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगौरगढ़ का किला मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है रानी दुर्गावती अभ्यारण्य दमोह। रानी दुर्गावती अभ्यारण्य दमोह में सिंगौरगढ़ का किला स्थित है। अब बात आई है दोस्तों दमोह जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट दमोह जिले के बारे में बता दें। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बाल श्रमिक दमोह में ही है। मध्य प्रदेश की पीतल नगरी के नाम से दमोह को जाना जाता है। दमोह में डायमंड सीमेंट का कारखाना है। कुंडलपुर जैन तीर्थ स्थल भी दमोह में ही है। बांदकपुर हिंदू तीर्थ स्थल भी दमोह में ही स्थित है। कांसा पीतल बर्तन का सेंटर है दमोह, जिसके कारण से पीतल नगरी कहा जाता है। तो इतना आपको दमोह के बारे में फैक्ट याद रखने हैं, या आपके किसी भी एग्जाम में एक फैक्ट बन के क्वेश्चन बन के पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री कर्मचारी स्वास्थ्य योजना किस राज्य में लाई गई है जिसके जरिए राज्य के कर्मचारियों को 5 लाख रुपए का उपचार फ्री किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में यह योजना लाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेतवा ग्रंथ का विमोचन किसने किया है? तो इसका सही ऑप्शन है केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद पटेल ने बेतवा ग्रंथ का विमोचन किया है। हाल ही में कहा बुंदेली भाषा का राष्ट्रीय सम्मेलन शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है ओरछा, जो अब निमाड़ी जिले में आता है, वहां पर बुंदेली भाषा का राष्ट्रीय सम्मेलन शुरू हुआ है। दोस्तों अब बात आई है निमाड़ी जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। ओरछा यहाँ की प्रसिद्ध नगरी है और यहाँ पर रामायण संग्रहालय स्थित है। मध्य प्रदेश की अयोध्या नगरी से ओरछा को जाना जाता है। स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आजाद ने कुछ समय ओरछा में ही बिताया था। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी संस्था 2020 को ईयर ऑफ मोबिलिटी के रूप से में मानेगा? तो इसका सही ऑप्शन है C I S F. C I S F 2020 को ईयर ऑफ मोबिलिटी के रूप में जानेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलावट झील कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर में। इंदौर में गुलावट झील स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईबीएम का इंडिया हेड और साउथ एशिया हेड किसे बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है संदीप पटेल को। संदीप पटेल को आईबीएम का इंडिया हेड और साउथ एशियाई हेड चुना गया है। दोस्तों बात आई है आईबीएम की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसका full form international business machine होता है। इसका फाउंडेशन छह सोलह जून 1911 को रखा गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और अभी जो हेड हैं वह हैं गिन्नी रेमेटी। तो इतना आपको आईबीएम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उबेर ने एयर टैक्सी को लेकर किसके साथ समझौता किया है? तो इसका सही ऑप्शन है हुंडई ने। उबेर ने हुंडई के साथ एयर टैक्सी को लेकर हाल ही में समझौता किया है। अब दोस्तों बात आई है उबेर, उबेर के बारे में आपको बता दें, इसका फॉर्मेशन 2009 में किया गया था। यह एक बुकिंग टैक्सी गाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 9 जनवरी को। 9 जनवरी को राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर में गैसों की आपूर्ति के लिए कितने राज्यों कितने रुपए का बजट रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 5000 करोड़ रुपए का। पूर्वोत्तर में गैसों की आपूर्ति के लिए 5000 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। दोस्तों आपको इस बजट के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें तो ये जो गैस लाइन आपूर्ति की जाएगी उसकी लंबाई होगी 1656 किलोमीटर। आपको बता दें असम से गुवाहाटी, दिसपुर, कोहिमा, इम्फाल, आइजोल और अगरतला के लिए जोड़ी जाएगी ये गैस आपूर्ति लाइन जो पूर्वोत्तर में बिछाई जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह मंत्री द्वारा जारी किताब कर्म योद्धा किस पर आधारित है? तो इसका सही ऑप्शन है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर। कर्म योद्धा बुक नरेंद्र मोदी जी पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस बुक फेयर में गेस्ट ऑफ ऑनर कौन सा देश रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है भारत। भारत इस बुक फेयर में गेस्ट ऑफ ऑनर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ ई कचरा क्लिनिक स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में ई कचरा क्लिनिक स्थापित किया गया है। अब दोस्तों बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको हमेशा की तरह भोपाल के बारे में आज भी मैं बताऊंगा। तो पहला फैक्ट है, मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। सात पहाड़ियों पर बसा है भोपाल। भोपाल को झीलों और पहाड़ों का शहर भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स यानी बी एच ई एल 1960 में ब्रिटेन की सहयोग से बनाया गया था। आपदा प्रबंधन संस्थान भी भोपाल में ही स्थित है।
देश का पहला मॉडल ब्लड बैंक भी हमीदिया हॉस्पिटल भोपाल में ही बनाया गया है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में लगाया गया है। भारत भवन को उन्नीस सौ बयासी में चार्ल्स कोरिया ने बनाया था। दोस्तों आपको बता दें ताजुल मस्जिद भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भी भोपाल में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं की किस्म की पहचान के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है वेराइटी ऐप। वेराइटी ऐप भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दिल्ली के द्वारा गेहूं की किस्म की पहचान के लिए ऐप लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है गुवाहाटी में। गुवाहाटी जो असम में है, वहां पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों आपको बता दें सैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अड़सठ सौ खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिया है। वहीं इसमें पहला गोल्ड त्रिपुरा की प्रियंका दास गुप्ता ने जिम्नास्टिक में जीता है। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है और ये तीसरा संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति की सबसे ज्यादा आबादी किस राज्य में है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में यह जाति सबसे ज्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड बैंक के अनुसार भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 2019-20 में कितनी बताई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है पांच प्रतिशत। पांच प्रतिशत भारत की जीडीपी ग्रोथ बताई गई है। वहीं 2020 और 21 के लिए 5.8% यह जीडीपी ग्रोथ रेट बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लाख साठ हजार केस निपटाने के लिए कितने राज्यों में एक हजार तेईस फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है चौबीस राज्यों में। चौबीस राज्यों में एक लाख साठ हजार केस निपटाने के लिए एक हजार तेईस फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की गई है। इसमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरनेट को मौलिक अधिकार बताया है, इस यह किस अनुच्छेद में रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अनुच्छेद उन्नीस ए के ई पार्ट में रखा गया है। आपको बता दें अब इंटरनेट को भी मौलिक अधिकार बताया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेशिया ग्रुप के अनुसार पांचवी सबसे बड़ी भू राजनीतिक जोखिम किस देश को बताया गया है? तो भारत को यूरेशिया ग्रुप के अनुसार पांचवी सबसे बड़ी भू राजनीतिक जोखिम देश बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागर की तरह मध्य प्रदेश में कहां डीएनए लैब बनाई जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन और रतलाम। उज्जैन और रतलाम दोनों जगह है ये डीएनए लैब बनाई जाएगी। दोस्तों बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। उज्जैन को प्राचीन काल में अवंतिका और उज्जैनी नाम से जाना जाता था। राजा विक्रमादित्य ने उज्जैन को अपनी राजधानी बताया था।
उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग ब्रह्मगुप्त के द्वारा किया गया था। दोस्तों, शिप्रा नदी के तट पर यह प्राचीन शहर स्थित है। सिंहस्थ का कुंभ मेला प्रत्येक बारह वर्ष में यहाँ पर लगाया जा, जाता है। भर्तृहरि की गुफाएं भी उज्जैन में ही स्थित हैं। तो इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। अब बात करते हैं रतलाम की। तो रतलाम की स्थापना कैप्टन वॉर्थविक ने अठारह सौ उनतीस में की थी। हुसैन टेकरी लालजाई बीमारी के लिए प्रसिद्ध है। रतलामी सेव मशहूर होने के कारण यह रतलाम में ही पाया जाता है। रतलाम के सेव की नगरी भी कहा जाता है। रतलाम में पश्चिम रेलवे जोन का क्षेत्रीय मुख्यालय है। राष्ट्रीय अंगूर अनुसंधान केंद्र भी रतलाम जिले में ही स्थित है। तो इतना आपको रतलाम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्षय ऊर्जा विभाग किस मंदिर में 60 किलोवाट का सोलर सिस्टम लगाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मंदसौर के पशुपतिनाथ मंदिर में। मंदिर, इस मंदिर में अक्षय ऊर्जा विभाग के द्वारा 60 किलोवाट का सोलर सिस्टम लगाया जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं मंदसौर जिले की। तो आपको बता दें मंदसौर को पहले दसपुर के नाम से जाना जाता था। मंदसौर की अफीम नगरी के नाम से मंदसौर को जाना जाता है। रावण का ससुराल होने के कारण मंदसौर में रावण की पूजा की जाती है। हिंगलराज का हिंगलराजगढ़ किला यहीं मंदसौर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश की पहली जल विद्युत परियोजना गांधी सागर बांध चंबल नदी पर मंदसौर में ही बनाया गया है। प्रदेश का एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय मंदसौर में ही स्थित है। तो इतना आपको मंदसौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में फ्री इंटरनेट सेवा दी जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश। माधवपुर मेला कहाँ लगाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात में माधवपुर मेला लगाया जाता है। दोस्तों बात आई है गुजरात की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट गुजरात के बारे में बता दें। गुजरात का फॉर्मेशन 1 मई 1960 को हुआ था। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह हैं आचार्य देवव्रत और चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपाणी। तो इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है। Next question, SBI eco वार्षिक जीडीपी अनुसार भारत की ग्रोथ रेट कितनी रखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है 4.6 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 5 साल से कम उम्र की बच्चियों की मौत सबसे ज्यादा किस राज्य में होती है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में 55 प्रति वर्ष 5 साल से कम बच्चियों की मौत हो जाती है। यह रिपोर्ट यूएन द्वारा जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा आर्द्रभूमि पक्षी किस उद्यान में है? तो इसका सही ऑप्शन है काजीरंगा, जो असम में है। यहाँ पर सबसे ज्यादा आर्द्रभूमि पक्षी रहते हैं और इन पक्षियों की संख्या है 19,225। नया नागरिकता अधिनियम जिसे सीएए के नाम से जाना जाता है, यह कब लागू हुआ है? तो यह 10 जनवरी 2020 से लागू किया गया है।
बीसीसीआई द्वारा बेस्ट इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए पाली उमरगीर अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जसप्रीत बुमराह और पूनम यादव। इन दोनों को बीसीसीआई द्वारा यह अवार्ड दिया गया है, जिसका नाम है पाली उमरीगीर अवार्ड। अब दोस्तों बात आई है बीसीसीआई की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बीसीसीआई के बारे में बता दें। इसका फॉर्मेशन 1928 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। आपको बताएं इसके प्रेसिडेंट है सौरभ गांगुली और सीईओ हैं Rahul Johri. Next question, Kolkata port का नया नाम क्या रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट। ये कोलकाता पोर्ट का नया नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीआरपीएफ का नया डीजी किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है डॉक्टर एपी माहेश्वरी को सीआरपीएफ का नया डीजी बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रपति बाल शक्ति पुरस्कार के लिए चुनी गई मध्य प्रदेश की एकमात्र बालिका कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है रिया जैन, जो भोपाल की एक पेंटर हैं और इन्हें मध्य प्रदेश की यह एकमात्र बालिका है जिन्हें राष्ट्रपति बाल शक्ति पुरस्कार से नवाजा गया है 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एससीओ की आठ चमत्कारों की लिस्ट में हाल ही में किसे शामिल किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा है, उसे एससीओ के आठ चमत्कारों की लिस्ट में शामिल किया गया है। अब दोस्तों ये एससीओ क्या है आपको इसके बारे में बता दें तो एससीओ का full form Shanghai corporation organisation है। इसकी स्थापना 2001 में की गई थी और इसमें कुल आठ मेंबर देश हैं। दोस्तों आपको बता दें यहाँ के जो सेक्रेटरी हैं वह हैं व्लादिमीर नोरोव। तो आपको इतना एससीओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रायसेना संवाद कहाँ शुरू हुआ है? तो दिल्ली में यह शुरू हुआ है। और दोस्तों रायसेना संवाद की शुरुआत 2016 में की गई थी और यह इसका पांचवा संस्करण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेना दिवस पर पुरुषों की परेड का नेतृत्व करने वाली भारत की पहली महिला कौन है? तो यह है तानिया शेरगिल, जो पंजाब की रहने वाली हैं। इन्होंने सेना दिवस पर पुरुषों की परेड का नेतृत्व किया था और ऐसा करने वाली ये भारत की पहली महिला हैं। इनका नाम है तानिया शेरगिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डोहेला महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर की खुरई में। सागर की खुरई तहसील में डोहेला महोत्सव का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों के मैच में थर्ड एम्पायर करने वाली पहली महिला कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है जैकलिन विलियम्स, जो वेस्ट इंडीज की हैं। इन्होंने पुरुषों की मैच में थर्ड एम्पायरिंग की है। दोस्तों इन्होंने वेस्ट इंडीज और आयरलैंड के बीच खेले गए मैच में टी ट्वेंटी मैच था, उसमें अंपायरिंग की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी की टीम में किस खिलाड़ी को टी ट्वेंटी और वनडे का कप्तान चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली को। विराट कोहली को आईसीसी की टी ट्वेंटी और वनडे टीम का कप्तान चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरे राउंड के शहरों में इंडिया स्मार्ट सिटी में अव्वल शहर कौन सा है? तो वह है सागर। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको सागर के बारे में बता दें। सागर को भारत का हृदय कहा जाता है। सती का प्रथम उल्लेख एरण अभिलेख में देखने को मिलता है। मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थापित किया गया है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस प्रशिक्षण अकेडमी सागर में ही स्थित है। स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना भी सागर में ही की गई है। बीना में कीटनाशक संयंत्र लगाया गया है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य जो क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, यह सागर जिले में ही स्थित है। धामोनी उर्स भी सागर में ही लगाया जाता है। दोस्तों स्वान योजना की शुरुआत 2004 में सागर से ही प्रारंभ की गई थी। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको सागर के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 लम-, किलोमीटर लंबी तिरंगा झंडा की रैली निकालकर कहां वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो यह भी सागर में ही बनाया गया है। Next question, cricketer W C Raman की पुस्तक का नाम क्या है? तो द विंग्स सिक्सर, यह है डब्ल्यू सी रमन की पुस्तक का नाम है। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 15 जनवरी को मनाया जाता है भारतीय सेना दिवस। दोस्तों बात आई है भारतीय सेना दिवस की, तो आपको बता दें इसकी स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में की गई थी। दोस्तों इसका जो हेडक्वार्टर है वह नई दिल्ली में है और मोटो है सर्विस बिफोर सेल्फ। आपको बता दें जो अभी हाल ही में आर्मी चीफ हैं उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवणे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को इंग्लैंड की महारानी का वकील नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है हरीश साल्वे को। हरीश साल्वे को इंग्लैंड की महारानी का वकील नियुक्त किया गया है। दोस्तों आपको बता दें ये वही हरीश साल्वे हैं जो सलमान खान का हिरण वाला केस हैंडल कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र ने ब्रू शरणार्थियों को बसने का समझौता किस राज्य के साथ किया है? तो इसका सही ऑप्शन है त्रिपुरा। केंद्र ने ब्रू जनजातियों शरणार्थियों को बसने का जो समझौता है वह त्रिपुरा राज्य के साथ किया है। दोस्तों बात आई है त्रिपुरा की, तो आपको बता दें त्रिपुरा की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी और यह स्टेट बना था 21 जनवरी 1972 को। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह है रमेश बैस और चीफ मिनिस्टर हैं बिप्लब कुमार देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईएम इंदौर ने लघु वीडियो उत्पादन के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका सही ऑप्शन है टिकटॉक ऐप के साथ आईआईएम इंदौर ने लघु वीडियो उत्पादन के लिए समझौता किया है। अब बात आई है आईआईएम इंदौर की, तो आपको बता दें इसके बारे में, इसका एस्टेब्लिशमेंट उन्नीस सौ छियानवे में किया गया था। इसका जो मोटो है वह सिद्धि मूलम प्राधानम है। दोस्तों यहाँ के जो चीफ डायरेक्टर हैं उनका नाम है हिमांशु रॉय। तो इतना आपको आईआईएम इंदौर के बारे में याद रखना है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राई के अनुसार भारत की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन रिलायंस जियो हाल ही में भारत की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐतिहासिक विक्टोरिया मार्केट कहाँ स्थित है? तो यह ग्वालियर में स्थित है। बात आई है ग्वालियर की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको ग्वालियर के बारे में बता रहे हैं। ग्वालियर का प्राचीन नाम गोपचाल है। तेल की मंदिर, संगीत की नगरी, तानसेन की नगरी, तानसेन का मकबरा और सास बहू का मंदिर, ये सभी ग्वालियर में ही स्थित हैं। मध्य प्रदेश राजस्व मुख्यालय एवं महालेखाधिकार का कार्यालय भी ग्वालियर में ही स्थित है। मोहम्मद गौस का मकबरा और रानी लक्ष्मीबाई की समाधि भी ग्वालियर जिले में ही स्थित है। राजा मानसिंह तोमर कला और संगीत विश्वविद्यालय भी यहीं पर स्थित है। विजय राजे कृषि विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 2008 में की गई थी, यह भी यहीं पर स्थित है। एशिया का प्रथम शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी, वह ग्वालियर में ही स्थित है। ग्वालियर के किले का निर्माण राजा सूरज सेन ने किया था और इस किले को किलों का रत्न भी यानी जिब्राल्टर ऑफ फोर्ट भी कहा जाता है। सोनचिड़िया संरक्षण अभ्यारण्य, घाटी गांव अभ्यारण्य के नाम से जिसे जाना जाता है, यह भी ग्वालियर में ही स्थित है। तो इतना आपको ग्वालियर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोशल मोबिलिटी इंडेक्स सामाजिक गतिविधि सूचकांक में किस देश ने टॉप किया है? तो इसका सही ऑप्शन डेनमार्क। वहीं भारत की स्थिति छिहत्तरवें नंबर पर है, यानी 76 प्लेस पर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका में यह अंडर 19 वर्ल्ड कप शुरू हुआ है। दिमित्री मेदवेदेव की जगह रूस का नया प्रधानमंत्री किसे चुना गया है? तो यह है मिखाइल मिशुस्टिन को दिमित्री मेदवेदेव की जगह रूस का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की पचासवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है दावोस स्विट्जरलैंड में इस बैठक का आयोजन किया गया था जनवरी में। रियल एस्टेट गतिविधि के लिहाज से दुनिया का कौन सा शहर पहले स्थान पर है? तो यह है हैदराबाद। हैदराबाद रियल एस्टेट गतिविधि के लिहाज से दुनिया का पहला शहर है और बेंगलुरु दूसरा है। दोस्तों इस लिस्ट में भारत के टोटल सात शहरों को चुना गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन में कौन सी महामारी फैली है? तो यह है सार्स, जिसे कोविड या कोरोना के नाम से जाना जा रहा है। यह वही बीमारी है। इसका जो ओरिजिनल नेम नेम है वह है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये कोरोना वायरस से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएमएफ द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 2019-20 में कितनी रहेगी? तो इसका सही ऑप्शन है 4.8%। भारत की जीडीपी ग्रोथ 4.8% रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 19 जनवरी को मनाया जाता है और इसकी इस बार थीम रखी गई है no polio. Next question, martial art S Q A Y प्रतियोगिता कहाँ खेली जा रही है? तो यह भोपाल में खेली जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खजुराहो साहित्य महोत्सव किस जिले में शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है छतरपुर जिले में। छतरपुर जिले में खजुराहो साहित्य महोत्सव की शुरुआत हुई है। दोस्तों बात आई है छतरपुर की, तो आपको बता दें छतरपुर के बारे में, राजा छत्रसाल के नाम पर छतरपुर नाम रखा गया इस जिले का। प्राचीन काल में जेजा की युक्ति के नाम से छतरपुर को जाना जाता था। चंदेलों द्वारा खजुराहो के मंदिर का निर्माण कराया गया था। खजुराहो को 1986 में यूनेस्को की विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया था। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको छतरपुर के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो झारिया, यह झारखंड में स्थित है। यह देश का सबसे प्रदूषित शहर है। वहीं दिल्ली 10वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू ई एफ द्वारा किसे हाल ही में क्रिस्टल अवार्ड दिया गया है? तो यह है दीपिका पादुकोण को डब्ल्यू ई एफ के द्वारा क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों इन्हें यह अवार्ड इसलिए दिया गया है क्योंकि ये डिप्रेशन के खिलाफ इन्होंने अपनी कड़ी लड़ाई लड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सारंग तोप का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? तो यह जबलपुर में इस तोप का सफल परीक्षण किया गया है। अब बता दें आपको जबलपुर के बारे में, तो यह मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी के नाम से जाना जाता है। राज्य का पहला नगर निगम भी जबलपुर में ही बनाया गया था। जबलपुर में ग्रामीण विकास संस्थान भी स्थित है। रानी दुर्गावती की समाधि बरेला गांव जो जबलपुर में है यहीं पर स्थित है।
भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र भी जबलपुर को ही बनाया गया है। जबलपुर को आम जिला भी घोषित किया गया है। जबलपुर को पूर्व में त्रिपुरी के नाम से जाना जाता था। प्रदेश का एकमात्र और पहला रत्न परिष्कृत केंद्र बनाया गया था जबलपुर में। मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट भी जबलपुर में ही स्थित है। तो इतने फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने के लिए कहाँ आनंद उत्सव की शुरुआत की गई है? तो यह सागर में की गई है। पिछले पांच वर्षों में ईरान के साथ देश ने कुल व्यापार का कितने प्रतिशत आयात किया है? तो यह है दो दशमलव तीन प्रतिशत। दो दशमलव तीन प्रतिशत जो आयात किया गया है भारत और ईरान के बीच पिछले पांच वर्षों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 300 मिलियन में उबेर ईट्स को किसने खरीदा है? तो इसका सही ऑप्शन है जोमेटो ने। जोमेटो ने उबर ईट्स को 300 मिलियन में खरीदा है। दोस्तों यहाँ पे 300 मिलियन डॉलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और नेपाल के बीच बने नए चेक पोस्ट का नाम क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है विराटनगर, जो बिहार में है। यह भारत और नेपाल के बीच नया चेक पोस्ट बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो द्वारा बनाए गए हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? तो यह है व्योम मित्र। यह इसरो के द्वारा बनाया गया हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बैठक में मध्य प्रदेश की ओर से किसने प्रतिनिधित्व किया है? तो मुख्यमंत्री उस जो जनवरी मुख्यमंत्री थी कमलनाथ जी, उन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बैठक में प्रतिनिधित्व किया था मध्य प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतीस जनवरी को दो दिवसीय नर्मदा जयंती महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो यह हुआ है होशंगाबाद में। दोस्तों बात आई है होशंगाबाद की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है वह इटारसी है और यह होशंगाबाद में ही स्थित है। होशंगाबाद में सिक्योरिटी पेपर मिल भी स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा नदी पर होशंगाबाद में ही बनाया गया है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र इटारसी के अभ्रक कारखाने में लगाया जा रहा है। सतपुड़ा की रानी पचमढ़ी हिल स्टेशन एकमात्र हिल स्टेशन है जो मध्य प्रदेश का, यह भी होशंगाबाद में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक सिंचित जिला होशंगाबाद ही है। तिरासी प्रतिशत भूमि सिंचित है यहाँ की। बोरी अभ्यारण्य जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से विकसित है, यह भी होशंगाबाद में ही स्थित है। तो इतना आपको होशंगाबाद के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने किस जिले में आनंद उत्सव की शुरुआत की गई है? तो यह की गई है सागर जिले में। नेक्स्ट डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है इक्यावनवीं रैंक है डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड के तीसरे राउंड में किस शहर को चुना गया है? तो यह सागर को चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें टोटल तैंतीस शहरों को इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड के लिए तीसरे राउंड के लिए चुना गया था, जिसमें सागर भी एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में पहली बार कहाँ के मूक बधिर बच्चों ने इशारों में राष्ट्रगान की प्रस्तुति गणतंत्र दिवस पर दी है? तो इसका सही ऑप्शन है अशोकनगर। अशोकनगर के बच्चों ने, जो मूक बधिर बच्चे थे, उन्होंने राष्ट्रगान की प्रस्तुति इशारों में दी है। दोस्तों बात आई है अशोकनगर की, तो आपको इसके बारे में बताना है। मध्य प्रदेश की एकमात्र खुली जेल मुगावली अशोकनगर में ही स्थित है। हाथी से बुनी, हाथ से बुनी साड़ियों का उद्योग जो चंदेरी के नाम से प्रसिद्ध है, यह भी अशोकनगर में ही स्थित है। चंदेरी नगर मलखम उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध है। दोस्तों आपको बता दें, मध्य प्रदेश चंदेरी साड़ी का पेटेंट करने वाला देश का पहला राज्य है। तो इसके बारे में आपको इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट फ्रैंक की ग्लोबल रेसिडेंशियल सिटीज में भारत के किस शहर को चुना गया है? तो हैदराबाद को चुना गया है। दोस्तों हैदराबाद चौदहवें स्थान पर है, दिल्ली तिहत्तरवें स्थान पर है। और इस नाइट फ्रैंक की ग्लोबल रेसिडेंशियल सिटीज की जो लिस्ट में पहला स्थान है वह बुडापेस्ट का हंगरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो 123वीं जयंती सुभाष चंद्र बोस जी की मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में महाराष्ट्र की तर्ज पर स्कूलों में संविधान की प्रस्तावना को पढ़ाया जाएगा? तो यह मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में भी स्कूलों में संविधान की प्रस्तावना को पढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जबलपुर लिटरेचर फेस्टिवल का 2020 का कौन सा संस्करण है? तो यह तेरहवां संस्करण था। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी द्वारा दिए गए बाल राष्ट्रीय पुरस्कार की संख्या कितनी है? तो वह थी 22। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 रुपए में शिव भोजन योजना किस राज्य में लाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में शिव भोजन योजना लाई गई है। दोस्तों आपको बता दें, महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह हैं भगत सिंह कोश्यारी और चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 और 19 में सब्जी उत्पादन में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? तो यह है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल सब्जी उत्पादन में सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र है, वहीं राज्य है, वहीं फल उत्पादन में आंध्र प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की मध्य प्रदेश के जनवरी माह के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं जनवरी में उनके बारे में। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें कि जो भी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है वह गूगल ट्रांसलेटर से किया गया है। अगर उसमें कुछ त्रुटि या उसमें कुछ गलती होती है तो आप उसे स्वयं सुधार लें। मैंने सिर्फ आपकी सहूलियत और इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो मैं इंग्लिश ऐड करके दी है। तो दोस्तों अगर आप हमें कहीं भी फॉलो करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, वहीं आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और परिवारजन के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.